स्टूडेंट, अगर आप भी एक ऐसे छात्र हैं जो Polytechnic 1st Semester examinations की तैयारी कर रहे हैं और उतनी परफेक्ट तैयारी आपकी नहीं हुई है और चाहते हैं कि लास्ट के 10 दिन में, लास्ट के 5 दिन में या लास्ट के समय में हमें कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाए, तो ये सीरीज़ फॉलो ज़रूर करिए। और इस सीरीज़ की सभी वीडियोस देखने के लिए आप Pandey Technical चैनल के प्लेलिस्ट में जाके 1st Semester very important questions वाली प्लेलिस्ट आप ज़रूर देखिए, उसमें लाइन बाय लाइन सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कराया गया है। तो फिलहाल आज हम अपने इस सीरीज़ में एक नए टाइप के क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि सारणिक चैप्टर से है। क्वेश्चन का टाइप आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। सारणिक के अंदर स-, अ, पंक्तियों के रूप में दिया है ए बी सी, फिर बी सी ए और उसके बाद तीसरी पंक्ति दिया गया है बच्चों सी ए बी। और इसी सारणिक का इस्तेमाल करके हमें प्रूफ करना है three A B C minus A cube minus B cube minus C cube, इतना प्रूफ करना है। ये क्वेश्चन आपका बी टी यू पी में पूछा जा चुका है, इसके अलावा भी कई बार पूछा गया है। ये सवाल देख के क्या समझ आता है, है ना? ये सवाल देख के कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें समझ में आती है कि भाई अगर हम इस सारणिक के पंक्तियों को आपस में जोड़ दें, पंक्तियों के सभी अवयवों को आपस में जोड़ के एक स्तंभ के पहले अवयव के जगह पे लिख दें तो हमारा कुछ बन सकता है। मतलब C one plus C two plus C three तीनों को जोड़कर और सी वन की जगह पे लिख दीजिए। तो यहाँ पे जो प्रॉपर्टी लगेगी ना बच्चों, वो लगेगी C one arrow C one plus C two plus C three, यानी सी वन के अवयव को, सी टू के अवयव को और सी थ्री के अवयव को जोड़ के आपस में लिख देना है। तो A plus B plus C हो जाएगा। और चूँकि सी वन बराबर हमने कहा है तो इसलिए सी वन की जगह पे हमने A plus B plus C रख दिया। इसी तरीके से फिर सी वन के दूसरे अवयव को ए बी सी, इसको भी जोड़ेंगे तो ये A plus B plus C आ जाएगा, इसको भी जोड़ेंगे तो ये A plus B plus C आ जाएगा। ठीक है, सी टू जैसा है वैसा रहने दीजिए क्योंकि हमारा प्रॉपर्टी सिर्फ सी वन के लिए है, सी थ्री जैसा है वैसा रहने दीजिए। अब स्टूडेंट आप यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं कि इस सारणिक में पहले स्तंभ से A plus B plus C common मिल रहा है, तो हमने A plus B plus C पहले स्तंभ से कॉमन ले लिया, तो जब कॉमन लेंगे तो एक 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 बचेगा, तो पहले स्तंभ में एक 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 बचा, दूसरा स्तंभ और तीसरा स्तंभ ज्यों का त्यों रहेगा। अब देखिए एक प्रॉपर्टी लगती है क्योंकि हमें सारणिक में मैक्सिमम ज़ीरो लाना होता है, तो यहाँ पे एक प्रॉपर्टी लगाइए R two arrow R two minus R one और R three arrow R three minus R one. तो are to में से आर वन को घटाएंगे तो एक में से एक गया ज़ीरो, सी में से बी गया सी माइनस बी और ए में से सी गया ए माइनस सी। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आ गया भाई आर वन के लिए कोई प्रॉपर्टी नहीं है तो वन बी सी जैसा यहाँ पे है वैसा ही यहाँ पे ही रहेगा। फिर आर थ्री के लिए प्रॉपर्टी है R three arrow R three minus R one, तो एक में से एक गया ज़ीरो, इसके अलावा ए में से सी जाएगा ए माइनस सी, है ना। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा गलती किया है, यहाँ पे ए माइनस सी होना चाहिए था, है ना। आर थ्री नहीं सर ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आर थ्री में से आर वन घटाना है तो यहाँ से बी घटाएंगे, तो ए माइनस बी, और ये बी में से सी घटाएगा तो बी माइनस सी हो जाएगा। अब इसका प्रसार कर दीजिए सिंपली। तो प्रसार कैसे करेंगे बच्चों, बस थोड़ा सा आप ध्यान रखिए यहाँ पे प्रसार करने में ये A plus B plus C ये तो कॉमन था तो ये इसे हमने ऐसे ही रख दिया, और इसमें एक के सापेक्ष प्रसार करेंगे तो इससे जाने वाला पंक्ति स्तंभ भूल जाएंगे, इसका इसमें गुणा माइनस इसका इसमें गुणा, तो यानी कि b माइनस सी का c माइनस बी में गुणा और माइनस के साथ a माइनस बी का a माइनस सी में गुणा, आपस में गुणा कर दीजिए। गुणा करके देखिए क्या आ रहा है। तो a plus B plus C ये तो कॉमन है और इसका गुणा किए हैं हम तो B C minus B square minus C square plus B C minus A square plus A B plus A C minus B C. Minus plus का बस खास तौर पे आप ध्यान रखेंगे, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अब देखिए, अब चूंकि हमने यहाँ पे क्या किया, माइनस को कॉमन ले लिया बच्चों इस वाले में से, तो इस वाले में से माइनस को कॉमन ले लेंगे तो जो माइनस में है वो प्लस में हो जाएगा, जो प्लस में है वो माइनस में हो जाएगा। तो ये हो जाएगा minus A plus B plus C और A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. और ये किसका फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला होता है A cube plus B cube plus C cube और minus three A B C का फॉर्मूला होता है, है ना ये। और ये माइनस पहले से है तो माइनस हमने यहाँ पे लगा दिया। तो जब माइनस का गुणा अंदर में करेंगे तो ये minus three A B plus three A B में कन्वर्ट हो जाएगा और ये A cube plus B cube plus C cube ये माइनस में हो जाएगा। और यही हमें प्रूफ करना था कि इस सारणिक का मान three A B C minus A cube minus B cube minus C cube होता है। सो हेंस प्रूव्ड। इसी तरीके से हम इस क्वेश्चन का सोल्यूशन करेंगे। सिद्ध करने वाले क्वेश्चन ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा। Thank you so much students for watching this video. इस सीरीज़ की आप और भी वीडियोस देख सकते हैं और सारे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए, वीडियो लेक्चर के लिए, स्मार्ट पीडीएफ के लिए, अगर आप चाहते हैं कि कम समय में हम एकदम धाकड़ तैयारी कर पाएँ तो हमारा एक बैच है क्रैश कोर्स का, उसे आप ज्वाइन करिए। उस क्रैश कोर्स में आपको लाइव क्लासेस बिल्कुल बेहतरीन तरीके से चैप्टर वाइज, एक एक चैप्टर वाइज आपको दिया जा, जा रहा है। इंजीनियरिंग ड्राइंग की तैयारी अच्छे से कराई जा रही है। अब तो फीस उसकी 350 से भी कम हो चुकी है, तो इस दिए हुए नंबर कॉल करिए और फटाफट से एडमिशन लीजिए। हो सकता है कि आपको सबसे कम फीस में ही एडमिशन मिल जाए। सो दिए हुए नंबर पर कॉल करिए और एडमिशन लीजिए और पूरी तैयारी चैप्टर वाइज तरीके से करिए। और ऐसे ही चैनल पे वीडियोस देखते रहिए। रात को 8 बजे महामैराथन की क्लास चलती है जो कि 1 घंटे की होती है, उसमें भी आइए। Thank you so much students, God bless you all, take care.